दोस्तों Study91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष मैं लेकर हाजिर हूं 24वें दिन की क्लास और आज हम लोग कवर कर रहे हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 691 से लेकर 720 तक के सवालों को। देखिए अगर आपने ये सीरीज नहीं देखी तो इस सीरीज को शुरू से देखेगा। अभी तो हम लोग दोस्तों इतिहास विषय पर चर्चा करें, बहुत जल्द दोस्तों इतिहास, अभी प्राचीन इतिहास समाप्त होकर दोस्तों मध्यकालीन शुरू होने वाले, बहुत जल्द मतलब अगले चार पांच दिनों में मध्यकालीन इतिहास की शुरुआत हो जाएगी। तो मुझे लगता है कि आपको ये पूरी सीरीज देखनी चाहिए क्योंकि इस सीरीज के माध्यम से आप घर बैठे पूरे पूरे इतिहास को, भूगोल को, संविधान को, विज्ञान को, हर एक विषय को दोस्तों एक सरसरी निगाह से देखकर अपनी तैयारी कर सकते हैं। देखिए आज हम शुरू करने चल रहे हैं दोस्तों गुप्त वंश का इतिहास और गुप्त वंश के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे श्रीगुप्त के बारे में, घटोत्कच गुप्त के बारे में, चन्द्रगुप्त प्रथम के बारे में और समुद्रगुप्त के बारे में। यहां से संबंधित कौन कौन से सवाल आपसे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं उन सभी सवालों पर दोस्तों चर्चा पर चर्चा होगा। ध्यान दीजिएगा Study91 के प्लेटफॉर्म पर अलग अलग विषय के लिए फाउंडेशन बैच भी आ रहे हैं। तो दोस्तों ये बहुत सारे फाउंडेशन बैच आ रहे हैं, ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके आप संपर्क कर सकते हैं। देखिए Study91 की आप किताबें भी आ चुकी हैं, इन किताबों को चाहे तो आप हमारे वेबसाइट से, एप्लीकेशन से, अमेजन, फ्लिपकार्ट, हर जगह दोस्तों ये किताबें लिस्टिंग है, आप वहां से परचेज कर सकते हैं या फिर ऑफलाइन बुक मार्केट में भी दोस्तों किताब अवेलेबल है, वहां से भी आप ले सकते हैं। ठीक है, चलिए शुरू किया जाए आज प्रश्नों की श्रृंखला को। बहुत शानदार सवाल है, शुरुआत के दो तीन सवाल मैंने थोड़े से डिफिकल्ट रखे। डिफिकल्ट क्या रखे हैं, ऐसे सवाल रखे हैं जो आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जाएं। ठीक है, बहुत ध्यान से समझिएगा दोस्तों। आज चौबीसवां दिन है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, चौबीसवां दिन है और क्वेश्चन नंबर छह सौ इक्यानवे से लेकर सात सौ बीस तक के सवालों को लेकर मैं हाजिर हूं। पीछे के सवाल जरूर देखेगा, देखना मत भूलिएगा। पहला सवाल क्या लिख रहा है दोस्तों, वह इतिहासकार कौन थे जिन्होंने यह कहा कि गुप्त शासक क्या है दोस्तों, गुप्त शासक शूद्र हैं। क्या है दोस्तों, उनको शूद्र कह दिया, उनको निम्न जाति का बताया। ठीक है, देखिए अलग अलग इतिहासकारों के द्वारा अलग अलग तर्क दिया गया। कुछ ने शूद्र मान लिया, शूद्र अर्थात निम्न जाति का। कुछ ने दोस्तों कुछ इतिहासकारों का नाम दे रहा है जो जिन्होंने अलग जाति का मान लिया, जैसे एलन हो गए, एसके हो गए, आयंगर हो गए, अल्तेकर हो गए, आर्य शर्मा हो गए, रोमिला थार थापर जो प्रति जो है सबसे प्रसिद्ध इतिहासकारों में इन लोगों को लिया जाता है। ये क्या मानते हैं दोस्तों, ये वैश्य मानते हैं। ये लोग क्या मानते हैं कि गुप्त शासक क्या थे दोस्तों, वैश्य थे, क्योंकि ये जो गुप्त है ये गुप्ता से वैश्य निकालकर ये वैश्य का मानते हैं। कुछ लोग शूद्र मानते हैं। शूद्र कौन मानता है दोस्तों, तो काशीनाथ। जी हाँ दोस्तों, काशीनाथ एक इतिहासकार हैं, वो गुप्त शासकों को क्या मानते हैं दोस्तों, शूद्र मानते हैं। उसी तरह एक तीसरा सवाल दे रहा है कि वे इतिहासविद यानी विद्वान कौन थे जो गुप्त शासकों को क्षत्रिय मानते थे, क्योंकि राजा थे तो क्षत्रिय मानते थे दोस्तों। तो याद रखिए, शायद आपने नाम सुना होगा चट्टोपाध्याय का, नहीं सुना है तो याद रखें दोस्तों चट्टोपाध्याय प्रसिद्ध इतिहासकार हैं, या मजुमदार जी का नाम सुना होगा, ठीक है, मजुमदार जी का, ठीक है, तो याद रखेगा मजुमदार जी। ये लोग क्या करते हैं दोस्तों, ये लोगों ने माना है कि गुप्त शासक क्षत्रिय थे। वहीं काशीनाथ जी मानते हैं शूद्र थे। वहीं दोस्तों रोमिला थापर की बात दें, आर्य शर्मा की बात करें, ये लोग वैश्य से मानते हैं, ठीक है। खैर क्या जानना है, जाति के ऊपर नहीं जाना हमें, ठीक है। जाति को लेकर के वैसे ही भारत में लंबे समय से दोस्तों वार्ता चलती रहती है, आप लोगों को पता ही है। सीधे हम अपने सवालों पर आते हैं और अच्छे अच्छे सवालों पर दोस्तों हम लोग चर्चा करते हैं, ठीक है। सुनिएगा ध्यान से। पहला सवाल लिख रहा है, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? भाई गुप्त वंश की स्थापना किया किसने? तो दोस्तों माना जाता है कि गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे? श्रीगुप्त थे। अच्छा सर, ये श्रीगुप्त और गुप्त मतलब ये नाम था दोस्तों, मैंने बड़ा रिसर्च किया तो मुझे कई जगह ऐसा भी पढ़ने को मिला कि इनका जो मूल नाम था वो नाम था श्री, और इन्होंने गुप्त वंश की स्थापना किया था, इसलिए इन्हें श्रीगुप्त कहा गया। क्या कहा गया दोस्तों? श्रीगुप्त कहा गया। बाद के जो शासक हुए ना, उन्होंने हर किसी शासक ने अपने नाम में क्या लगाया? गुप्त लगाया। जैसे ये हुए हैं श्रीगुप्त हुए हैं, इनके बाद दोस्तों इनका पुत्र घटोत्कच गुप्त, याद रखेगा नंबर एक पर ये हैं, नंबर दो पर कौन आ जाएगा? इनका पुत्र है घटोत्कच गुप्त। कौन है दोस्तों? घटोत्कच गुप्त, ठीक है, याद रखेगा ये राजा बनेगा। तीसरे नंबर पर जब हम लोग आएंगे तो हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों किसके बारे में? चन्द्रगुप्त प्रथम के बारे में। किसके बारे में? चन्द्रगुप्त प्रथम राजा बनेगा। उसके बाद जब चौथे नंबर पे आएंगे तो हम पढ़ेंगे दोस्तों समुद्रगुप्त के बारे में, ठीक है, समुद्रगुप्त के बारे में। और यहां से फिर आगे बढ़ेंगे तो पांचवें नंबर पे हम लोग पढ़ेंगे चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में। किसके बारे में? चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है। तो याद रखेगा इस तरह से ये पूरी श्रृंखला चलती रहेगी। तो फिलहाल आप याद रखेगा गुप्त वंश का संस्थापक किससे कहा जाता है? श्रीगुप्त को कहा जाता है। दूसरी बात, ये गद्दी पर दोस्तों कब बैठे थे? कुछ लोगों के दिमाग में भी आ गया होगा कि सर ये इन्होंने स्थापना कब किया, कब गद्दी पर बैठे। तो याद रखेगा इनका टाइम पीरियड माना जाता है दोस्तों 275 ईस्वी से लेके 300 ईस्वी तक। जी हां दोस्तों, 275 ईस्वी से लेकर 300 ईस्वी तक ये माना जाता है, ठीक है। अच्छा एक बात बताऊं आपको, कुछ लोगों को बड़ा कंफ्यूजन भी है, कई सारी किताबों में कई सारे इतिहासकारों ने माना कि भाई संस्थापक ये नहीं थे, संस्थापक जो थे वो घटोत्कच गुप्त थे। जैसे मैं अगला क्वेश्चन देख लूं, लिख रहा है 319 से लेकर 350 ईस्वी के बीच गुप्त शासक जिसने महाराजाधिराज की उपाधि ग्रहण किया था। तो देखिए अब यहां पर थोड़ा सा अलग सवाल आ गया, जगह भी नहीं मिल रहा, वरना मैं आपको एक्सप्लेन कर देता। पहले इस सवाल को एक्सप्लेन कर लेते हैं। याद रखेगा महाराजाधिराज की जो उपाधि धारण किया था यह चंद्रगुप्त प्रथम ने धारण किया था। किसने धारण किया था? चंद्रगुप्त प्रथम ने धारण किया था। दोस्तों यहीं पर मैं एक इमेज ऐड कर देता हूं, सुन लीजिए जरा मेरी बात, ठीक है। गुप्त वंश के बारे में यह कहा जाता है कि गुप्त वंश के जो पहले शासक थे जिनका नाम क्या है दोस्तों? श्रीगुप्त है। श्रीगुप्त को पहली बार संस्थापक माना जाता है, ठीक है, संस्थापक माना जाता है। अच्छा, कुछ इतिहासकारों ने इसके लिए प्रस्तुत भी किया कि भाई किस आधार पर उनको संस्थापक मानते हैं, तो खास करके दो आधार दिए जाते हैं। एक कहा जाता है एक चीनी यात्री इत्सिंग था। कौन था दोस्तों? इत्सिंग एक चीनी यात्री था, वो भारत आया था और उसने अपनी किताब में दोस्तों बताया है कि श्रीगुप्त के श्रीगुप्त ही क्या थे, गुप्त वंश के संस्थापक थे। टाइम पीरियड भी दोस्तों आप यहां पे नोट करिएगा, 275 से लेकर 300 ईस्वी की बात कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, ऐसा किसने कहा दोस्तों? तो चीनी यात्री यात्री इत्सिंग के द्वारा दोस्तों उल्लेख किया गया। इसके अलावा दोस्तों आगे चल के समुद्रगुप्त के समय में, समुद्रगुप्त के समय में दोस्तों prayaag prashasti के बारे में आप पढ़ेंगे। किसके बारे में पढ़ेंगे? prayaag prashasti के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। इस prayaag prashasti में भी दोस्तों उल्लेख किया गया कि श्रीगुप्त ही क्या थे दोस्तों, गुप्त वंश के संस्थापक थे। लेकिन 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 अब अगला बात सुनिए, ठीक है। तो पॉइंट वन हो गया हमारा। पॉइंट टू दोस्तों सुनिएगा बड़े ध्यान से, मैं जो समझाने जा रहा हूं। इसके बाद दोस्तों जो शासक बना तो इनका पुत्र था घटोत्कच गुप्त। कौन था दोस्तों? घटोत्कच गुप्त, ठीक है। कहानी तो दोस्तों असला यहां से शुरू होती, ठीक है। कुछ इतिहासकार क्या कहते हैं, मानते हैं कि नहीं घटोत्कच गुप्त क्या था दोस्तों, वो जो है प्रथम राजा था। अच्छा वो लोग कौन कौन है दोस्तों, तो यहां भी दो लोगों ने दो अपने प्रमाण प्रस्तुत किए। एक दोस्तों आपने कुमार देवी का नाम सुना होगा, ठीक है, सॉरी प्रभावती देवी का नाम सुना होगा, ठीक है। किसका नाम सुना होगा? प्रभावती देवी, ठीक है, प्रभावती देवी का नाम सुना होगा। प्रभावती देवी के नाम से दोस्तों एक अभिलेख आया था, ठीक है, जो पूना ताम्रलेख कहा जाता था, पूना ताम्रलेख कहा जाता था। तो पूना ताम्रलेख जो प्रभावती गुप्ता का है वो कहा जाता है कि उसमें गुप्त वंश का राजा किसे बताया गया है, तो याद रखिएगा घटोत्कच गुप्त को राजा ही नहीं गुप्त वंश का संस्थापक माना गया है, ठीक है। तो अब बताइए झगड़ा होगा कि नहीं होगा? झगड़ा होगा कि नहीं? क्योंकि बहुत सारे बच्चे मानेंगे कि भाई श्रीगुप्त थे और काहे थे, काहे कि इन लोगों ने कहा है, और यहां प्रभावती गुप्त का जो ताम्र अभिलेख मिला, पूना का ताम्र, उसमें कहा गया नहीं घटोत्कच गुप्त प्रथम राजा थे या गुप्त वंश का संस्थापक कौन था, याद रखेगा घटोत्कच गुप्त था, ऐसा वर्णन आ गया। और इतना ही नहीं, एक रचना और है स्कंद गुप्त के समय में सुप्रिया अभिलेख आया था, ठीक है। स्कंद गुप्त के समय में क्या आया था दोस्तों, याद रखिएगा सुपिया, सुपिया अभिलेख आया था। उस सुपिया अभिलेख में भी दोस्तों याद रखेगा ये घटोत्कच गुप्त को क्या माना जाता है, राजा माना जाता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा एक डिफिकल्ट सवाल बन जाता है कि भाई ऐसा कैसे, ठीक है, तो इसको याद रखेंगे। इसका टाइम पीरियड क्या है दोस्तों, तो याद रखेगा 300 से लेकर के लगभग 319 ईस्वी तक का जो समय है दोस्तों वो इसका टाइम पीरियड माना जाता है, ठीक है। फिलहाल हम क्या करें सर, मतलब जो मैं आपको बता रहा हूं आपको क्या करना चाहिए। देखिए ज्यादातर किताबों में तो श्रीगुप्त मिलता है, तो मेरे हिसाब से तो आप श्रीगुप्त को राजा मानिए, बाकी इन सब फैक्ट को भी आप अपने साथ लेके चलिए, ठीक है, क्योंकि बिना फैक्ट के पढ़ाई बेकार होती है। इतनी बात समझ में आ गया ना? चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अच्छा एक चीज तो मैं भूल गया बताना, ये राजा धीराज या महाराजा धीराज वाली बात बता दूं आपको, सुनिएगा बहुत ध्यान से सुनिएगा, नहीं तो फिर कंफ्यूजन हो जाएगा, परेशान हो जाएंगे, ठीक है। जो मैंने यहां पे आपको बताया, ये जो दोनों स्टार्टिंग के जो दोनों शासक थे, चाहे मैं श्रीगुप्त की बात कर लूं तो दोस्तों इन्होंने राजा धीराज, राजा धीराज, राजा धीराज की दोस्तों उपाधि धारण किया था इन्होंने, ठीक है, याद रखेगा। उसी तरह से ये जो घटोत्कच गुप्त था इसने भी राजा धीराज की उपाधि धारण किया, ठीक है। ध्यान दीजिएगा मैं क्या बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं दोस्तों राजा धीराज, क्या बोल रहा हूं दोस्तों, मैं आपसे बोल रहा हूं राजा धीराज की उपाधि इन्होंने धारण किया था, ठीक है, राजा धीराज की। इसी तरह से जो इसका अगला शासक आया, मतलब जो चंद्रगुप्त मौर्य आया, इस चंद्रगुप्त मौर्य ने राजाधिराज की जगह पर क्या धारण कर लिया? महाराजाधिराज। जी हां दोस्तों, महाराजाधिराज। तो सवाल क्या बनता है? सवाल ये बार बार परीक्षा में आता है कि बताइए महाराजाधिराज की उपाधि किसने ग्रहण किया था, तो क्या बताएंगे? याद रखेगा भाई, चंद्रगुप्त प्रथम ने पहली बार महाराजाधिराज की उपाधि ग्रहण किया। इसके पहले के जो दो शासक थे श्रीगुप्त और घटोत्कच गुप्त, ये लोग क्या करते थे? ये लोगों ने धारण किया था केवल राजाधिराज की उपाधि, ठीक है, इसको याद रखिएगा। चलिए आ जाइए अगले सवाल पर। अगला सवाल दे रहा दोस्तों, वह साम्राज्य जिस वह साम्राज्य जिसका वास्तविक संस्थापक चंद्रगुप्त प्रथम था, ठीक है, याद रखिएगा चंद्रगुप्त प्रथम को वास्तविक संस्थापक माना जाता है गुप्त वंश का। किसका माना जाता है दोस्तों? इनको गुप्त वंश का क्या माना जाता है? वास्तविक संस्थापक माना जाता है, याद रखेंगे चंद्रगुप्त प्रथम को, ठीक है, वास्तविक संस्थापक। समझिएगा, अगर आपसे पूछे गुप्त वंश का संस्थापक कौन था तो क्या बताएंगे? श्रीगुप्त था। अगर आपसे कहे कि वास्तविक संस्थापक कौन था तब क्या बताएंगे? चंद्रगुप्त प्रथम था, ये आप बताइएगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पर आते हैं। अगला सवाल लिख रहा है दोस्तों, ध्यान से पढ़िएगा, लिख रहा है वह वर्ष जिसमें चंद्रगुप्त प्रथम ने गुप्त संवत का प्रचलन किया था, ठीक है। तो गुप्त संवत का प्रचलन किया था 319 ईस्वी में। कब किया था दोस्तों? 319 ईस्वी में। अच्छा, क्यों चलाया था गुप्त वंश? तो याद रखेगा इसी समय में उसका राज्यारोहण हुआ था। क्या हुआ था दोस्तों? उसका राज्यारोहण हुआ था, मतलब उसको राजा बनाया गया था। जी हां दोस्तों, चंद्रगुप्त प्रथम राजा कब बना था? तो याद रखेगा 319 ईस्वी में बना था। और इसका राज ये कब से कब तक गद्दी पर बैठा रहा? तो 319 से लेकर कुछ विद्वान मानते हैं 335 ईस्वी तक, ठीक है, कुछ विद्वान मानते हैं 35 तक, क्योंकि 35 के बाद फिर समुद्रगुप्त का शासनकाल आ जाता है। और आगे देखिए पीछे जो हमने पढ़ा, पीछे देखिए यहां पर लिखा था 350 तक, ठीक है। तो सन को लेकर के, समय को लेकर के अभी भी बहुत सारे इतिहासकारों में मतभेद बना हुआ है, ठीक है। और इस तरह के सवाल कभी नहीं बनते हैं कि भाई किसका टाइम पीरियड एग्जैक्ट कब से कब तक था, क्योंकि हजारों साल पुरानी घटना है, ठीक है। इस वजह से इतिहासकार अभी भी शोध कर रहे हैं, अभी कोई क्लियर निर्णय नहीं है, ठीक है। तो या ये भी चीजें याद रखेगा। बस इतना आपको ध्यान देना सीक्वेंस कि भैया श्रीगुप्त आए थे, फिर घटोत्कच गुप्त आए गए, फिर चंद्रगुप्त प्रथम आ गए, फिर समुद्रगुप्त आ गए। ये सीक्वेंस आपको तैयार होना चाहिए, वो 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 ध्यान देना ज्यादा जरूरी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िएगा तो इस पॉइंट को याद रखेगा। आगे लिख रहा है दोस्तों, वह शासक जिसने गुप्त काल में पहली बार रजत मुद्राओं का, देखिए रजत माने क्या होता है, रजत कहा जाता है चांदी की मुद्रा को, ठीक है। तो रजत मुद्राओं का प्रचलन किसने किया था? तो पहली बार रजत मुद्राओं का प्रचलन गुप्त काल में किसने किया? तो याद रखेगा चंद्रगुप्त प्रथम ने किया। किसने किया दोस्तों? चंद्रगुप्त प्रथम ने किया। अच्छा एक छोटी सी बात बताऊं, चंद्रगुप्त प्रथम के राजपाट में जो सिक्के जारी किए गए ना, उन सिक्कों पर दोस्तों याद रखेगा लक्ष्मी की आकृति भी देखने को मिली। किसकी आकृति? लक्ष्मी की आकृति। अब सवाल क्या देता है ना कि बताइए किस गुप्त शासक के शासन काल में जो सिक्के थे उनमें लक्ष्मी की आकृति मिलती। तो क्या जवाब होगा आपका? देखिए कैसे सवाल ले जाके अंदर से पूछता है कि लक्ष्मी की आकृति वाली सिक्के किसने जारी किए, क्या क्या जवाब आएगा? तो बताएगा भैया चन्द्रगुप्त प्रथम ने लक्ष्मी की आकृति वाले सिक्के जारी किए थे। मतलब उन सिक्कों पर लक्ष्मी की आकृति बनी थी एक साइड, ठीक है, एक साइड चंद्रगुप्त और उनकी पत्नी की फोटो रहती थी और दूसरे साइड जो है लक्ष्मी की आकृति होती थी। इस तरह की मुद्राएं, सोने की मुद्रा तो चली रही थी, रजत मुद्राओं का भी दोस्तों इन्होंने प्रचलन किया। गुप्त वंश में हमें रजत मुद्राएं भी देखने को मिली हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा है श्रीगुप्त का उत्तराधिकारी कौन था? ये तो बड़ा आसान सा सवाल कर दिया। श्रीगुप्त का उत्तराधिकारी कौन दोस्तों? याद रखेगा घटोत्कच गुप्त। कौन है दोस्तों? घटोत्कच गुप्त को याद रखेगा श्रीगुप्त का उत्तराधिकारी माना जाता है। और घटोत्कच गुप्त का समय क्या था? तो समय मैंने पीछे आपको बताया था कि 300 से लेकर 319 ईस्वी तक, क्योंकि इसके पहले का जो समय था 275 से लेकर 300 ईस्वी तक का जो समय है वो श्रीगुप्त का समय है 25 सालों का, ठीक है, लगभग 19 सालों का समय घटोत्कच गुप्त का है और इसके बाद का समय दोस्तों चंद्रगुप्त प्रथम जी का है, ठीक है। तो इसको याद रखेगा, ये भी आपके लिए अच्छा सवाल हो जाएगा। और दोस्तों प्रथम राजा इसको कौन कौन मानता है? तो मैंने बता दिया है, एक तो सुपिया, सुपिया अभिलेख के बारे में बताया था, सुपिया अभिलेख के बारे में, जिसमें इसको संस्थापक माना गया है गुप्त वंश का, ठीक है। तो सुपिया अभिलेख याद रखेगा, ये सुपिया अभिलेख किसके समय में आया था? तो याद रखेगा स्कंद गुप्त के समय का है। एक प्रभावती गुप्त के समय का जो है पूना ताम्रलेख है, पूना ताम्रलेख, ठीक है, पूना ताम्रलेख ये किसके समय का है दोस्तों? ये प्रभावती गुप्त के समय का है, ठीक है, प्रभावती गुप्त के समय का। तो इसको याद रखेगा दोस्तों, ये दोनों चीजें जहां पर गुप्त वंश का संस्थापक किसे कहा गया तो याद रखेगा घटोत्कच गुप्त को कहा गया। ऐसे आप इतिहास जब पढ़ेंगे ना तो बहुत सारे तथ्य आपके सामने निकल कर आएंगे। आप ये सोचिए Study91 पर ये चीजें आपको मिल नहीं तो आपने कहीं कोचिंग किया होगा शुरुआत में, क्या वहां भी ये चीजें बताई गई कि नहीं बताई गई, और नहीं बताई गई तो क्यों नहीं बताई गई, वजह होना चाहिए, क्योंकि ये सब तो ऐसे सवाल हैं जो बार बार आपसे परीक्षा में पूछे जाते हैं। अगर इतने भी सवाल आपने तैयार कर लिया ना तो जबरदस्त मजा। और आपको बता दूं, आप सोचो, कल्पना करो कि अगर अगर Ancient History का फाउंडेशन बैच ज्वाइन करना हो Study91 का, तो क्या गजब की चीजें मिलेंगे, क्योंकि जो चीजें यहां मिल रही है ट्रेलर है भैया, पिक्चर, पूरी पूरी पिक्चर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा कहां पर, हमारे बैच में आइए, फाउंडेशन बैच में आइए, जीरो लेवल से आराम से बातें करेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा लिच्छवी कुल की वह कन्या जिसे चंद्रगुप्त प्रथम का विवाह हुआ था, लिच्छवी कुल की कन्या थी, तो याद रखेगा उस कन्या का नाम क्या था, तो उस कन्या का नाम था कुमार देवी। क्या नाम था दोस्तों? कुमार देवी, ठीक है, कुमार देवी नाम था, उन्हीं से चंद्रगुप्त प्रथम का विवाह हुआ था। और याद रखेगा मैंने अभी बताया कि चंद्रगुप्त प्रथम ने कुछ सिक्के चलाए थे और सिक्कों पर दोस्तों किसकी आकृति बनवाई थी, तो याद रखेगा अपनी स्वयं की आकृति, ठीक है, मतलब याद रखेगा चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त प्रथम, ठीक है, प्लस याद रखेगा कुमार देवी, ठीक है, पत्नी के साथ दोस्तों एक तरफ खड़े थे और दूसरे तरफ क्या थी दोस्तों, लक्ष्मी की आकृति, लक्ष्मी की आकृति। जी हाँ दोस्तों, ये दोस्तों सिक्के जारी हुए थे, तो ये भी आप याद रखेगा, ये भी बहुत अच्छा पॉइंट है, है कि नहीं अच्छी पॉइंट। चलिए आगे बढ़ते हैं। करा वह शासक जिसने 319 से लेकर 355 ईस्वी के बीच में शासन किया था। देखिए जैसे ही 319 दे देना आप जान जाओ किसके बारे में बात कर रहा है, ये बात कर रहा है चन्द्रगुप्त प्रथम के बारे में। सर कैसे मान लें, क्योंकि दोस्तों 319 ईस्वी में क्या चलाया गया था, 319 बीस के दौरान दोस्तों ये गुप्त संवत शुरू किया गया था। क्या शुरू किया गया था? गुप्त संवत की शुरुआत किया गया था, और वो गुप्त संवत भी किसने चलाया था? ये चन्द्रगुप्त प्रथम ने ही चलाया था। इसका मतलब है चर्चा इसी के बारे में हो रही है, ठीक है, ठीक है, तो इसको याद रखेगा। लेकिन अगर यहां दे तो ठीक है, और अगर समय थोड़ा सा यहीं पे चेंज करे, समय थोड़ा सा यहीं पे चेंज करे, अगर आपसे पूछे 335 ईस्वी के बाद, तब आप बताएगा दोस्तों किसके बारे में, तब आप बताएगा कि समुद्र गुप्त का शासन यहां से स्टार्ट हो गया था, ठीक है। ये थोड़ा सा ध्यान देने वाली चीजें। लिख रहा prayaag prashasti को लिखा था। दोस्तों prayaag prashasti किसने लिखा है? तो prayaag prashasti एक अभिलेख है। क्या है? prayaag prashasti एक अभिलेख है। उस अभिलेख को लिखा किसने था दोस्तों? तो याद रखेगा हरिसेन ने लिखा था। किसने लिखा था? हरिसेन ने लिखा था। हरिसेन कौन था दोस्तों? ये दरबारी कवि था। क्या था दोस्तों? ये दरबारी इतिहासकार था, ठीक है, दरबारी इतिहासकार था। किसका दरबारी इतिहासकार था? याद रखेगा चन्द्रगुप्त, समुद्रगुप्त का यह दरबारी इतिहासकार था, जिसका नाम था हरिसेन। क्या नाम था? हरिसेन, ठीक है। उसी ने prayaag prashasti लिखा। इस prayaag prashasti में बहुत कुछ बताया गया। पीछे भी मैंने prayaag prashasti की चर्चा किया था कि prayaag prashasti में ही यह लिखा हुआ है कि श्रीगुप्त गुप्त वंश का संस्थापक था, ये वहीं पर लिखा हुआ, वहीं मेंशन है, तो इस पॉइंट को आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। लिख रहा वह गुप्त शासक जिसे धरणी बंध कहा गया। देखिए धरणी बंध क्यों कहा गया? देखिए धरणी का तात्पर्य क्या होता है? धरणी, ठीक है, धरणी दोस्तों धरती को कहा जाता है और बंध माने हो जाता है बांधना। धरणी किसे कहा जाता है? धरती को कहा जाता है। बंद कहा जाता है बांधने को, ठीक है, बांधने को, या फिर यहां बंध का तात्पर्य ना याद रखेगा जीतने से। किससे है? जीतने से। ये दोस्तों बहुत मतलब बहुत बड़ा इसका साम्राज्य था। आप कह सकते हैं कि सब अशोक के बाद अगर किसी ने सबसे बड़ा साम्राज्य विस्तार किया तो समुद्रगुप्त ने किया। किसने किया? समुद्रगुप्त ने किया, ठीक है, समुद्रगुप्त ने किया, ठीक है। इसका नाम भी देखिए समुद्रगुप्त, कुछ इतिहासकार मानते हैं इसलिए पड़ा क्योंकि इसकी सीमाएं समुद्र तक फैली थी, ठीक है। राजधानी पटना चल रही है भाई, गुप्त साम्राज्य की राजधानी कहां है? पटना। सवाल नहीं आया लेकिन याद रखिए, ठीक है। गुप्त साम्राज्य की राजधानी पटना है और पटना से समुद्र कहां मिलेगा? वो उड़ीसा देख रहे हैं, आंध्र प्रदेश देख रहे हैं, वो सब कांचीपुरम उरम सब जीत लिया था समुद्रगुप्त ने, इसीलिए इसे भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। आगे सवाल आएगा, सुनिएगा। लिख रहा है वह प्रशस्ति जिसमें समुद्रगुप्त के विजयों का उल्लेख किया गया है, तो जो उसका दरबारी इतिहासकार था prayaag prashasti में उसी ने उल्लेख किया, ठीक है। prayaag prashasti में ही दोस्तों उसने उल्लेख किया, ठीक है। किसने उल्लेख किया है? तो याद रखेगा हरिसेन ने उल्लेख किया। अच्छा एक सवाल मैं पूछ दूं आपसे, बहुत खतरनाक सवाल, आपको आपका मतलब हिल जाएंगे आप लोग सुन के। कभी आपसे अगर सवाल आ जाए कि prayaag prashasti किस शैली में लिखा हुआ, बता सकते हैं क्या?
मैंने पूछा prayaag prashasti किस शैली में लिखा हुआ है, ठीक है। अगर इस तरह का सवाल बने तो बता पाएंगे क्या? नहीं, हालत खराब, चलो कोई बात नहीं, हम बता देते हैं, सुनिएगा। prayaag prashasti दोस्तों चंपू शैली में, किस शैली में दोस्तों? याद रखेगा यह चंपू काव्य शैली है। काव्य की एक शैली होती है चंपू शैली, ठीक है, पढ़ा होगा आपने, चंपू काव्य शैली में यह लिखा गया, ठीक है। तो चंपू काव्य शैली लिख लीजिए, पूरा लिख लीजिए, चंपू काव्य शैली में दोस्तों ये prayaag prashasti की रचना हुई है, जो कि हरिषेण के द्वारा किया गया है और उसमें समुद्रगुप्त के विजयों के बारे में बताया गया कि कैसे समुद्रगुप्त सब कुछ जीतता था। ये उल्लेखित दोस्तों कहां पर है, याद रखेगा, ये prayaag prashasti में दोस्तों उल्लेख इसका किया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। लिख रहा वह गुप्त शासक जिससे स्मिथ ने, ठीक है, स्मिथ का पूरा नाम था वी ए स्मिथ, क्या नाम था? वी ए स्मिथ, ठीक है। तो याद रखेगा इन्होंने भारत का नेपोलियन किसे कहा है, तो याद रखेगा इन्होंने भारत का नेपोलियन कहा भैया समुद्रगुप्त को। किसे कहा है? समुद्रगुप्त को। क्या कहा है दोस्तों? भारत का नेपोलियन कहा है, ठीक है। किसने कहा है दोस्तों? तो विसेंट स्मिथ ने कहा है या वी ए स्मिथ ने समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा। क्यों कहा है? क्योंकि मैंने कहा ना इसका साम्राज्य बहुत बड़ा था। अब आपको एक कहानी बताऊं मैं छोटी सी दोस्तों, इसके राजपाट में ये तीन तरह की विधियां देता था, तीन तरह की विधि काम करती थी युद्ध के लिए, ठीक है। थोड़ा सा फाउंडेशन बैच की बात करते हैं, ठीक है, सुनिएगा ध्यान से, मजा आ जाएगा सुन करके। भारत का नेपोलियन इसलिए कहा गया क्योंकि सबसे बड़ा साम्राज्य इसका था, ठीक है। और ये तीन तरह की विधियों का इस्तेमाल करता था। पहला था आत्मनिवेदन विधि, लिखिएगा दोस्तों, ठीक है। पहला था, अलग पेन से लिखता हूं, पहला था आत्मनिवेदन विधि, ठीक है। जब ये हमला करने निकलता था ना, तो आपके पास एक रास्ता यह है बचने का कि आप खुद ही आओ और समुद्रगुप्त के समक्ष उनके चरणों में गिर जाओ, हाथ जोड़कर गिड़गिड़ा के गिर जाओ कि सर हमारे ऊपर हमला मत करिए, हम आपके साथ हैं महाराज, हमको कोई लड़ाई आपसे नहीं करनी है, हम आपका हाथ पैर जोड़ते हैं। अगर ऐसा गिड़गिड़ा दिया तो ये हो गया आत्मनिवेदन, आत्मसमर्पण कर दिया समुद्रगुप्त के सामने, उसकी पहली विधि थी, ठीक है। दूसरी विधि थी कन्नोपायन। क्या था दोस्तों? कन्नो, कन्नोपायन विधि, ठीक है। सोचते होंगे लोग ना कि फाउंडेशन बैच में होता क्या है, ठीक है, यही होता है फाउंडेशन बैच में, ठीक है। कन्नोपायन, कन्नोपायन का मतलब क्या था? यह समुद्रगुप्त के युद्ध करने की दूसरी स्टाइल थी। कन्नोपायन मतलब कि आप अपनी कन्या का विवाह समुद्रगुप्त के राज्य में कर दो, ठीक है। राज्य मतलब जो, अ, रा, राज परिवार से जो बिलोंग करते हैं उनके साथ अपने कन्या का विवाह कर दो, बच जाओगे, तुम्हारे राज्य पर हमला नहीं होगा। यह था कन्योपायन, ठीक है, यानी पुत्री का विवाह कर देना, ठीक है, पुत्री का विवाह कर देना क्या कहलाता दोस्तों? एक कन्नोपायन कहलाता था। यह दूसरा मेथड था। और एक तीसरा मेथड था जो सबसे खतरनाक था, जिसे कहा जाता था गुरुतमंदक।
क्या कहा जाता है दोस्तों? गुरुत मंदक। जी हाँ दोस्तों, गुरुत गुरुत मंदक विधि, ठीक है। ये गुरुत मंदक विधि में क्या होता था? तो याद रखेगा, समुद्रगुप्त के समय में जो सिक्के चलते थे उसे मुहर कहते थे, और मुहरों पे हमेशा गरुड़ या विष्णु को उपासक था, इसलिए गरुड़ का सिंबल बना होता था, कई जगह लक्ष्मी का सिंबल था। यानी आपको क्या करना है, आपको गरुड़ सिंबल वाला गरुड़ मुद्रा जो है उसको अपने राज्य में चलाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये गुरुड़ मंदक मतलब क्या होता था? गरुड़ मुद्राओं को चलाना, गरुड़ मुद्राओं को मुद्राओं को चलाना, ठीक है। देखिए बात को समझिएगा, अगर अगर हमारे देश में दोस्तों क्या हो जाए, पाकिस्तान की करेंसी चलने लगे, ठीक है, तो इसका तात्पर्य क्या है कि पाकिस्तान का कुछ हद तक अधिकार भारत में भी है, या भारत की करेंसी अगर पाकिस्तान में चल रही तो भारत का कुछ अधिकार पाकिस्तान पर है, ठीक है। तो ये मेथड था कि आपको ना, आपको गरुड़ मुद्राओं को दोस्तों प्रयोग करना पड़ेगा अपने राजपाट में। अगर आपने ये स्वीकार कर लिया तो आप बच सकते थे। ये तीन तरीके थे दोस्तों समुद्रगुप्त से बचने के, और अगर आपने नहीं माना तो फिर ले डंडा डंडा शुरू हो जाएंगे, ठीक है, कुछ नहीं कर सकते थे। समुद्रों तक दोस्तों इसका विस्तार था। कांचीपुरम देखिए कहां है, दक्षिण भारत में, पाटलिपुत्र से कांचीपुरम, बताओ कितना हजार किलोमीटर सफर करके ये आदमी पूरे भारत को एक कर दिया था, इतना जीता था, इसीलिए तो भारत का नेपोलियन कहा गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। याद रखिएगा Study91 की किताबें भी आ गई, ये सुन करके आपको बड़ा मजा आ रहा होगा। और धीरे धीरे दोस्तों हमने कंटेंट में ये सारी चीजें लिख रहे हैं कि आपको ऐसी किताबें मिले ना जहां इस तरह के चीजों को पढ़ने को मिले आपको, ताकि मजा आ जाए, ठीक है। तो देखिए बहुत सारी किताबें आ चुकी हैं, आप इन्हें परचेज कर सकते हैं हमारे वेबसाइट से, एप्लीकेशन से, अमेजन, फ्लिपकार्ट, हर जगह यहाँ पे भी किताबें अवेलेबल हैं, देख लीजिए, ठीक है। तो आप ले सकते हैं, बहुत अच्छी किताबें हैं, ज्यादा चिंता उंता मत करिए, घर बैठिए किताब ऑर्डर करिए, पढ़िए कि देखिए किताब में लिखा क्या है, Study91 किताब लोगों में अंतर क्या है, समझिए। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके कोई दिक्कत है, परेशानी है तो आप बातचीत कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़िए। लिख रहा है गुप्त साम्राज्य की राजधानी क्या थी, तो काफी आसान सा सवाल है। गुप्त साम्राज्य की राजधानी कहां थी दोस्तों? याद रखेगा पाटलिपुत्र थी। चलिए ये बताइए मुझे, पाटलिपुत्र की स्थापना किसने किया था? ठीक है, पाटलिपुत्र की स्थापना किसने किया था? ठीक है, स्थापना, ठीक है, बताइए, या इसका संस्थापक कौन था? ठीक है, तो मैंने बताया दोस्तों उदायन था। कौन था दोस्तों? उदायन। जी हां दोस्तों, उदायन जो था उसने पाटलिपुत्र की स्थापना किया था, तो याद रखेगा। लिख रहा है समुद्रगुप्त का संधि विग्राहक कौन था? ये थोड़ा सा एंटिक सवाल, सवाल ऐसा दे दिया ना कठिन, लबू लोग लगता है अरे बाप रे बाप पता नहीं क्या दे दिया। अरे समुद्रगुप्त का संधि विग्राहक का मतलब है उसका दरबारी इतिहासकार, ठीक है, दरबारी इतिहासकार, ठीक है। कौन लिखता था समुद्रगुप्त के बारे में? तो अरे सर हरिसेन लिखता था, तो हरिसेन इसका जवाब है, कहां घबराते हो? सवाल देता है परीक्षा में, टेक्निकल चीजें दे देता है, तो इसको याद रखेगा। करा वह वस्तु जिस पर समुद्रगुप्त का चित्र वीणा वादन करते हुए दोस्तों दिखाया गया है, तो याद रखेगा मुहर पर। किस पर दोस्तों? मुहर। मुहर को दोस्तों हम सिक्का भी कहते थे। तो समुद्रगुप्त के समय में जो सिक्के चलते थे, जो मुहर होते थे, उन पर समुद्रगुप्त को वीणा बजाते हुए दिखाया गया है, लक्ष्मी की आकृति दिखाया गया है। लक्ष्मी की आकृति के साथ साथ समुद्रगुप्त और हाँ नहीं नहीं ठीक है, यही दिखाया गया। लक्ष्मी की आकृति वाले मुद्रा दोस्तों यहां पे नहीं है, देखिए गलती से निकल गया। अगर हम लक्ष्मी की आकृति वाली मुद्रा कर दिए, सुनिएगा ध्यान से, ठीक है, अगर हम लक्ष्मी की आकृति वाले मुद्रा की बात कर दें तो याद रखेगा लक्ष्मी की आकृति वाली मुद्रा वो किसने जारी किया था? वो चन्द्रगुप्त प्रथम था भैया। अगर मुंह से गलती से निकल जाए तो फांसी मत चढ़ा देना, ठीक है, याद रखना, ठीक है। उसका विवाह हुआ था कुमार देवी से, ठीक है, उन्होंने जारी किया था वाली मुद्रा, इसको तो बीड़ा बजाते हुए दिखाया गया। तो मुद्दा एकदम क्लियर रखिएगा, ठीक है, कहीं कोई कंफ्यूजन ना हो। आगे देखिए, कह रहा वह शासक जिसे प्रभावती गुप्ता के पूना ताम्रलेख में अनेक यज्ञों का अनुष्ठान करने वाला कहा गया है। तो अनेक यज्ञों का अनुष्ठान किया था समुद्रगुप्त ने, यहां तक कि अश्वमेध यज्ञ भी इसने कर लिया था, ठीक है, तो याद रखेगा अश्वमेध यज्ञ भी कर लिया था, तो इन्हें समुद्रगुप्त को ही दोस्तों इसके बारे में चर्चा किया गया। और पीछे दोस्तों इसी ताम्रलेख में यह भी बताया गया है कि घटोत्कच, घटोत्कच को संस्थापक कहा गया है, ठीक है, घटोत्कच को संस्थापक बताया गया है। भाई वही वाला ताम्रलेख था ना, पीछे हम लोगों ने पढ़ा था, तो याद रखिएगा। लिख रहा है समुद्रगुप्त का वास्तविक नाम क्या था, ठीक है। देखिए अब यहां पर देखिए बहुत एक स्टार लगाता हूं यहां पे, सुनिएगा। कुछ विद्वान मानते हैं कि समुद्रगुप्त का वास्तविक नाम कच था, कुछ विद्वान मानते हैं समुद्रगुप्त का वास्तविक नाम काच था। क्या था? कच या काच, ठीक है। और कुछ लोग मानते हैं कि काच वास्तव में इसका नाम नहीं था, यह इसका भाई था, ठीक है, ये इसका भाई था। इसके भाई ने दोस्तों विद्रोह भी किया था, ठीक है। तो याद रखेगा ये राजा बनने से पूर्व ना ये अपने भाई के विद्रोह को समाप्त करता है और तब राजा बना था। क्या सही है नहीं पता, क्योंकि नितिन सर कोई इतिहासकार नहीं। मैंने बहुत सारी किताबें पढ़ी और किताब को पढ़ने के बाद दो मत मेरे सामने आए, दो मत, मैं दोनों मत आपको बता रहा हूं, इसलिए बता रहा हूं यार। देखो कुछ बच्चे पीएचडी करने निकल जाते हैं, अरे यार पीएचडी करने से अच्छा है हम दोनों मुद्दा जान जाएं, हम दोनों मुद्दा जान जाएं, पीएचडी करने से बेहतर है। तो सुनिए, कुछ इतिहासकार मानते हैं कि भाई इसी का वास्तविक नाम कच या काच था, और कुछ इतिहासकार मानते हैं कि कच काच इसका नाम नहीं था, कच काच इसके भाई का नाम था, जो भी रहा कच या काच वो इसका भाई था, और उसने इसे गद्दी पर बैठते समय विद्रोह भी किया था, उसके विद्रोह को दबा करके तब समुद्रगुप्त राजा बना था। ये आता है। तो दोनों बातें मैंने रख दी आपके समक्ष। लिख रहा हरिसेन ने किसकी रचना किया है? तो हरिसेन ने भैया prayaag prashasti की रचना किया। किसकी? prayaag prashasti की रचना किया है। और किस शैली में? तो बताया था आपको चंपू काव्य शैली में। किसमें दोस्तों? चंपू काव्य शैली में यह रचना किया गया है। इसे भी दोस्तों आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल देखिए। लिख रहा है समुद्रगुप्त ने किसकी उपाधि धारण की? तो समुद्रगुप्त को देखिए कविराय भी, कविराज भी कहा जाता है, ठीक है, कवियों का राजा। कविराज का मतलब क्या दोस्तों? कवियों का कवियों का राजा कहा जाता है इसे, ठीक है, कवियों का राजा। ऊपर से दोस्तों आपने सुना है कि समुद्रगुप्त को वीणा बजाते हुए दिखाया गया था, तो इसी वजह से दोस्तों एक चीज और याद रखेगा, इसे संगीत प्रेमी भी कहा गया है, संगीत प्रेमी भी कहा गया। अगर संगीत प्रेमी नहीं होता तो वीणा क्यों बजाता, है कि नहीं भाई? वीणा बजाते हुए इसे मुद्रा पे दिखाया गया है, ठीक है, तो उसी से जोड़ के याद रखेगा कि इसे संगीत प्रेमी भी कहा गया है। इसे दोस्तों भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है, ठीक है, नेपोलियन भी कहा जाता है। क्यों? संपूर्ण भारत को जीता था। इसे विक्रमांक की उपाधि भी धारण किया था। किसका दोस्तों? विक्रमांक। जी हां दोस्तों, विक्रमादित्य का नाम सुना होगा लेकिन विक्रमांक नहीं सुना होगा। विक्रमांक की उपाधि भी इसने धारण किया था। इसने दोस्तों अश्वमेध यज्ञ कराया था, इसीलिए इसे अश्वमेध कर्ता भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अश्वमेध कर्ता, अश्वमेध कर्ता भी दोस्तों इसे कहा जाता है। तो तमाम चीजें हैं, वो सब याद रखें। परीक्षा में कहीं से एक सवाल दे देगा विक्रमांक की उपाधि किसने, जैसे पीछे आता ना महाराजा धीराज की उपाधि किसने धारण किया, उत्तर क्या था? चन्द्रगुप्त प्रथम। वही से पूछेगा विक्रमांक की उपाधि किसने धारण किया, क्या बताएंगे? समुद्रगुप्त। कविराज की उपाधि किसने धारण किया, क्या बताएंगे? समुद्रगुप्त, ठीक है। किस गुप्त वंश के किस शासक को संगीत प्रेमी कहा जाता है, क्या बताएंगे? समुद्रगुप्त। विश्व गुप्त वंश के किस शासक ने अश्वमेध यज्ञ कराए थे, तो क्या बताएंगे? जो है समुद्रगुप्त ने कराया था। ये सारी चीजें याद रखिएगा, ठीक है। आगे लिख रहा है किसकी गुप्त शासक को कि, किसकी नहीं, किस गुप्त शासक को कविराज भी कहा गया। देखिए आ भी गया, तो कविराज किसे कहा गया दोस्तों? याद रखिएगा समुद्रगुप्त को कहा गया, ठीक है। समुद्रगुप्त को क्या कहा गया? कविराज कहा गया, ठीक है। लिख रहा है समुद्रगुप्त की सैनिक उपलब्धियों का वर्णन किस अभिलेख में मिलता है? देखिए जितना चीजें हैं सब prayaag prashasti, इसका जो दरबारी कवि था हरिसेन, उसने भर दिया prayaag prashasti को लिख करके, ठीक है। prayaag prashasti में इतना तारीफ का पुल बांधा, इतना तारीफ का पुल बांधा समुद्रगुप्त के बारे में, सब इसी में रख दिया हरिसेन ने। कहा कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक अभिलेख देखो, इसी में सब निर्णय मिल जाएगा, गुप्त वंश की सारी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। लिख रहा है समुद्रगुप्त की युद्ध विजय को क्या नाम दिया गया? यह अच्छा सवाल कर दिया, क्योंकि मैंने कई तरीके बताया कि भाई ये युद्ध विजय कई तरीके से करता था, ठीक है। जैसे वो तो अलग चीज हो गया कि भाई युद्ध के उसके जो तीन तरीके बचने के उपाय मैंने आपको बताया, वो अलग चीजें हैं, लेकिन इसका साम्राज्य पाटलिपुत्र से लेकर समुद्र तक दोस्तों फैला हुआ था, और इसकी युद्ध विजय को नाम क्या दिया गया? तो याद रखेगा प्रसभोद्धरण किया गया। क्या दिया गया? प्रस, सुनिएगा क्या लिख रहा हूं, प्रस भो धरण, प्रसभोद्धरण के नाम से दोस्तों जाना जाता है इसके युद्ध विजय को, ठीक है। किसके नाम से? ये आपके लिए नया सवाल है, नहीं पता था ना, नोट कर लो। Study91 की क्लास में हो, हमेशा कुछ ना कुछ नया मिलेगा। लिख रहा है समुद्रगुप्त ने किस उपाधि को धारण किया, तो मुख्य रूप से दो बताएंगे, एक तो कविराज की उपाधि इंपॉर्टेंट है, दूसरा विक्रमांक की उपाधि इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो बार बार आता है परीक्षा में बता रहा हूं, बाकी तो मैंने बहुत कुछ आपको समझा दिया, तो ये आप याद रखेंगे। लिख रहा अश्वमेध के पुनर्स्थापक की कथा के सिक्के किसने जारी किए? तो याद रखें ये वाले सिक्के भी दोस्तों समुद्रगुप्त ही ने जारी किए थे। किसने जारी किए थे? समुद्रगुप्त के द्वारा ही दोस्तों ये सिक्के जारी किए गए थे, बताया तो। प्लस दोस्तों इसके सिक्के में एक और चीज थी, वीणा बजाते हुए दिखाया गया, ठीक है। वीणा वाला सिक्का भी किसका था? वो भी इसी का है, तो उसको भी आप याद रखें। भाई सवाल तो आ सकता है तो कहीं से भी आ सकता है, तो याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा है समुद्रगुप्त के अभियानों का उल्लेख किस अभिलेख में मिलता है? फिर से पूछा, देखिए समुद्रगुप्त के बारे में कैसे भी सवाल तोड़ मरोड़ कर देना, prayaag prashasti के अलावा कुछ मुंह से बोलिएगा मत, ठीक है। prayaag prashasti के अलावा, हरिसेन के अलावा और किसी को याद रखने की कोई जरूरत वरूरत नहीं है, सब सही है, ठीक है। मेहरौली स्तंभ लेख, मेहरौली जो लौ स्तंभ है दोस्तों, मेहरौली स्तंभ लेख दोस्तों ये कुतुब मीनार जहां है ना वहीं पे मिलेगा आपको, ठीक है। कुतुब मीनार के पास में स्थित है दोस्तों मेहरौली का लव, लौ स्तंभ। इस शिलालेख में किसके विजय का वर्णन मिलता है? तो उसमें भी दोस्तों मिलता है चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में। किसके बारे में मिलता है? चंद्रगुप्त मौर्य के बारे, सॉरी चंद्रगुप्त मौर्य कह रहे हैं, चन्द्रगुप्त प्रथम के बारे में, मौर्य कहां से आ जाएंगे, ठीक है, चन्द्रगुप्त प्रथम के बारे में उल्लेख मिलता है। लिख रहा गुप्त वंश के प्रारंभिक शासकों के बारे में जानकारी कहां मिलती है? जो शुरुआती शासक थे उनके बारे में दोस्तों जानकारी कहां से मिलती है? तो दोस्तों बहुत सारे पुराण है, जैसे आपने सुना होगा मत्स्य पुराण के बारे में, तो मत्स्य पुराण में भी दोस्तों इसके बारे में बताया गया है। आपने सुना होगा वायु पुराण के बारे में, उसमें भी दोस्तों चर्चा किया गया है वायु पुराण के बारे में। आपने सुना होगा विष्णु पुराण के बारे में, उसमें भी चर्चा किया गया। तो ज्यादातर पुराणों में दोस्तों ये गुप्त वंश के वंशावलियों का मिलता है देखने के लिए, ठीक है, कि गुप्त वंश के शासक कौन थे, प्रारंभिक शासक जो शुरुआत है, श्रीगुप्त हो गया, घटोत्कच गुप्त हो गया, इन लोगों का दोस्तों वर्णन ये तमाम पुराणों में देखने को मिलता है। बाकी हम कहते हैं prayaag prashasti में तो सब आप जानते हैं, ठीक है, तो उसको याद रखेगा। तो यहां तक हो गया सवाल समझ में। ये सभी अच्छे अच्छे सवाल हैं जो बार बार आपसे पूछे जाते हैं इस टॉपिक से। तो कब तीस सवाल समाप्त हो गए पता भी नहीं चला होगा और मजा खूब आ रहा है। देखिए मजा आ रहा है ना तो पूरी सीरीज देखिए, बस इतना ही कहूंगा, पूरी सीरीज देखिए, सब कुछ प्लेलिस्ट में रख दिया गया है। ऐप पे भी दोस्तों मैंने रजिस्टर्ड कर दिया। पीडीएफ इसका अगर आपको चाहिए तो Study91 के ऐप में आ जाइए, वहां पर दोस्तों free batch for all government exam के नाम से एक बैच दिखेगा, उसमें आइएगा, उसी में जीएस का फोल्डर होगा, उसमें सीक्वेंस से पूरी क्लास है, जब जिसका पीडीएफ चाहिए ले लीजिए, परेशान मत होइए। मैं चाहता तो इसका पीडीएफ आपको ना देकर बेच सकता था, लेकिन इतना घटिया काम नहीं करता हूं, अच्छा काम करता हूं, बेचने वाली चीज बेचता हूं। देखिए किताब रखा हूं ये बेचता हूं, पेड कोर्स आइए, फाउंडेशन बैच लीजिए, जो बिकने लायक वो बेचता हूं, ताकि हर बच्चे का काम चलता रहे, ठीक है, गरीब से लेकर अमीर तक सबका पेट भरना चाहिए, सब लोग जो है अच्छे होने चाहिए, तैयारी जारी रखे, ठीक है। ये हमारे दोस्तों द्वारा पढ़ाए गए कुछ ऐसे विषय हैं जो पूरी तरह से समाप्त हो गए, तो इनका हैंड रिटन नोट्स भी दोस्तों अवेलेबल है हमारे वेबसाइट पर, एप्लीकेशन पर, इसे भी आप ले सकते हैं, ठीक है। चलिए आज की क्लास ही समाप्त होती है। निवेदन आपसे है कि अगर अच्छा लग रहा है और नितिन सर मेहनत करना आपको ऐसा महसूस हो रहा तो प्लीज आप चैनल को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करिए। एक बार चेक कर लीजिए कि सब्सक्राइब किया है कि नहीं और बेल आइकन प्रेस किए कि नहीं, क्योंकि बिना बेल आइकन प्रेस किए आपके पास नोटिफिकेशन नहीं जाएगा और आपको पता ही नहीं चलेगा कि क्लास आ रही कि नहीं आ रही है, तो क्लास को जरूर से देखिए, ठीक है। मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.